हर किसी का सपना होता है हर किसी का सपना अच्छे और आलीशान घर में रहने का होता है। हर कोई चाहता है उसका अपना घर हो तथा उसमें खूब सारी जगह हो। हर कोई चाहता है कि उसका अपना घर ऐसी जगह हो जहां हरियाली हो तथा वहां सूरज की रोशनी आती रहे, जिससे कि वह अपने घर में सुकून से रह सके। हालांकि इस धरती पर एक ऐसा गांव है जहां के लोग पिछले सात सौ सालों से घर में नहीं बल्कि घोंसलों में रहते हैं। यह घर एकदम चिड़ियों के घोंसले की तरह दिखता है। आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि ये लोग एक दो साल से नहीं बल्कि कई पीढ़ियों से ऐसे घरों में रह रहे हैं। ऐसा गांव ईरान में है। ईरान के कंदोवन गांव के लोग घोंसला नुमा घरों में रहते हैं। अपनी अजीबोगरीब परंपरा के लिए ये गांव और यहाँ के रहने वाले लोग दुनिया भर में मशहूर हैं। इस गांव के लोग पक्षियों की तरह घोंसले बनाकर रहते हैं। आप भले ही इन घरों को आम घर समझते हैं, लेकिन इस घर की खासियत जानकर आप हैरान रह जाएंगे। इस घर में सर्दियों में गर्मी और गर्मियों में ठंडी रहती है। यह घर देखने में भले ही अजीब लगे, लेकिन रहने में काफ़ी आरामदायक है। यह गांव सात सौ साल पुराना है। यहाँ रहने वाले लोग न हीटर का इस्तेमाल करते हैं, न ही एसी का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ गर्मी के मौसम में ठंडी रहती है, जबकि सर्दी के मौसम में गर्मी रहती है। इस आइलैंड पे जाने का मतलब है मौत को दावत देना। कोरोना वायरस ने भी आने की नहीं की हिम्मत। अब आप सोच रहे होंगे कि इन घरों का निर्माण कैसे और क्यों हुआ। यहाँ रह रहे लोगों के पूर्वजों ने मंगोलों के हमले से बचने के लिए यह घर बनाए थे। कंदोवन के प्रारंभिक निवासी यहाँ के हमलावर मंगोलों से बचने के लिए आए थे। वह छिपने के लिए ज्वालामुखी चट्टानों में ठिकाना खोदा करते थे तथा वहीं उसका स्थायी घर बन जाता था। दुनिया भर में यह गांव अपने अनोखे घरों के लिए जाना जाता है। I hope you guys, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so watching video. धन्यवाद।